शनि है वो आपके कर्म के कारक, आपके जॉब, आपके प्रोफेशन, आपके व्यापार, और केतु है रुकावट, मुक्ति। तो शनि उन कर्मों से मुक्ति दे देंगे जो आप काम कर रहे थे। इसीलिए जब हम आपको अभी प्रोफेशन पढ़ाएंगे तो हम लोग ये देखेंगे जिन व्यक्तियों ने का रिटायरमेंट होता है, रिटायरमेंट, उस वक्त केतु का बड़ा रोल होता है। शनि के गोचर के शनि जब जन्म कुंडली के केतु पर आते हैं और वो उसकी उम्र रिटायरमेंट के आसपास की है, तो व्यक्ति का रिटायरमेंट वहीं पर होगा, व्यक्ति का रिटायरमेंट वहीं पर होगा। यानी केतु ने क्या कर दिया, मुक्ति दे दी उसको कर्मों से। शनि आ गए, शनि कर्म थे और केतु पे आए तो मुक्ति दे दी। तो इसलिए शनि का गोचर जब केतु पर होता है, लेकिन जिनकी उम्र रिटायरमेंट के करीब नहीं है, तो उनमें क्या दिक्कत आने लगती है कि उनका जॉब या तो बदल लेगा वो जॉब, या जॉब छोड़ देगा, या तो निकाल दिया जाएगा, या कुछ ऐसी वहां पे घटना घटेगी कि उसको अपना जॉब बदलना पड़ेगा। आपने बहुत लोगों को देखा होगा, वो बोले थे कि मैं 20 साल से ये काम कर रहा था, लेकिन अचानक मैंने ये काम छोड़ करके अब मैं ये करना स्टार्ट मैंने कर दिया। तो आप जरा उनसे उसकी बर्थ डिटेल लेकर के और देखें कि जब उस व्यक्ति ने अपना 15-20 साल से जो काम कर रहा था वो छोड़ करके नया, एकदम नया काम जो प्रारंभ किया, तो आप जरूर देखेंगे कि शनि का इन्वॉल्वमेंट केतु के साथ हुआ, गोचर के शनि का इन्वॉल्वमेंट केतु के साथ हुआ होगा, तभी ऐसा व्यक्ति काम करता है। शनि गोचर का शनि केतु के ऊपर आता है तो उनके लिए बड़ा अच्छा समय होता है। जो लोग कहते हैं कि मुझे कोई नया काम प्रारंभ करना है बट हो नहीं पा रहा, तो आप मान के चलिए शनि गोचर का शनि जब केतु पर आएगा तो ये कार्य हो जाएगा, कार्य प्रारंभ हो जाएगा। या वो क्योंकि जो पुराना काम वो इसलिए प्रारंभ नहीं कर पा रहे थे क्योंकि पुराना काम छोड़ नहीं पा रहे थे, तो पुराना काम जैसे ही छूटेगा उनका नया काम स्टार्ट हो। समझ में आ गई बात? तो मुक्ति दे देता है। लेकिन हाँ, ये भी एक थोड़ा सा खतरा होता है, लेकिन क्या सबको मुक्ति देगा? नहीं। देखिए केतु कारक किसके हैं आप ये समझ लीजिए, दादा और दादी के कारक राहु हैं, तो नाना और नानी के कारक केतु हैं।
रहस्यवादी अध्ययन, रहस्यवादी अध्ययन क्या है? जो हम लोग पढ़ रहे हैं ज्योतिष, ये क्या है? ये केतु का ही विषय है, क्योंकि ये रहस्य है और इसकी स्टडी हो रही है। आध्यात्मिक उन्नति का कारक केतु है, क्योंकि केतु खुद अध्यात्म के कारक हैं, तो आध्यात्मिक उन्नति। आप देखेंगे कि शनि का गोचर जब केतु पर आता है तो व्यक्ति तीर्थ यात्रा करने चला जाता है। वैसे गुरु का गोचर जब केतु पर आए तो वो तीर्थ यात्रा ज्यादा देखेगा। शनि का गोचर केतु पर आएगा तब नहीं। क्यों? क्योंकि गुरु जीव कारक है, यानी हम खुद गुरु हैं, हमारा शरीर, और जब हमारा शरीर केतु से मिलेगा तो व्यक्ति क्या करेगा? व्यक्ति किसी तीर्थ यात्रा पे जरूर जाएगा, तीर्थ यात्रा पे जाएगा। हमारा कन्या राशि में राहु है तो मीन राशि में केतु है, और जब से ये गुरु केतु पर आए हैं, बार बार मन कहता है कि कहीं की यात्रा करी जाए, कोई क्या नाम है ज्योतिर्लिंग के दर्शन किए। अब ये हम कब करेंगे?
गुरुजी मेरे साथ भी हो रहा है।
हाँ, हम ये कब करेंगे तो वो भी हम निकाल लेंगे कि हम कब करेंगे, बताएंगे आपको ही बताएंगे।
अपने अपने साथ ग्रुप बना लीजिए गुरु जी हम लोगों के लिए।
गुरुजी
क्या
मैंने तो बुक करा है गुरुजी जून में जाने का,
ग्रुप बना लीजिए हम लोग को साथ लेने के लिए।
क्या कर दिया?
2 जून में जाने के लिए, ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के लिए।
चल पड़ेंगे साथ में।
तो वो कब करी जाएगी वो भी हम बताएंगे कैसे किया जाता है। लेकिन गुरु का जब भी गोचर केतु के साथ होता है तो केतु अध्यात्म है, तीर्थ स्थान है, आदमी उधर की तरफ मूव जरूर करेगा।
इसीलिए गुरुजी कहा जाता है कि भगवान बुलाएंगे तभी जाएगा।
हाँ, गुरु बुला रहे हैं, गुरु केतु से मिलता है, आदमी तीर्थ यात्रा जरूर करता है।
जाइएगा ले के लिए हम लोगों को।
मंत्र उच्चारण केतु के अंदर में आता है। तंत्र अध्ययन, जितने भी परामर्श कार्य होते हैं, हम लोग परामर्श देते हैं ना ज्योतिष में परामर्श, ये सब केतु में आते हैं। मोक्ष जो है केतु है।
कंसल्टेंसी।
ज्योतिष का अध्ययन व अध्यापन करना केतु का अधिकार है। इसीलिए कहा जाता है, बहुत सारी किताब में आपको मिलेगा, राव साहब की बुक में भी मिलेगा आपको, कि जिसके जन्म कुंडली में शनि और केतु का योग है वह व्यक्ति बाय बर्थ ज्योतिष है। क्यों? क्योंकि शनि हो गया उसका कर्म और वो जन्म कुंडली में केतु के साथ बैठे हुए हैं।
तो उसको ज्योतिष तो पक्का बना देंगे। उसको बहुत ज़्यादा ज्योतिष सीखना नहीं पड़ेगा, उसको जैसे वो सीखना चालू करेगा वो तुरंत आने लगेगा।
गुरु जी किसी के नवे भाग में हो तो ज्योतिष क्या नाम शनि और केतु का एक साथ
नहीं, शनि और केतु का संबंध किसी भी भाव में,
किसी भी भाव में। अच्छा जी,
किसी भी भाव में, तो वो व्यक्ति, हाँ, तो वो व्यक्ति ज्योतिष से संबंधित कार्य करेगा।
अच्छा, मतलब पैदा ही ज्योतिष ही है एक तरह से गुरु जी।
जो जरूरी नहीं ज्योतिष करे, वो क्या कर सकता है, वो तंत्र विज्ञान में जा सकता है, वो मंत्र उच्चारण में जा सकता है। जो बहुत सिद्ध प्राप्त व्यक्ति होते हैं, सिद्धि प्राप्त, उनमें देखिए शनि केतु का योग जरूर होगा,
दृष्टि भी हो सकता है गुरुजी, दृष्टि
बिल्कुल होगा, बिल्कुल हो सकती है। तो ज्योतिष का अध्ययन व अध्यापन भी केतु के कार्य क्षेत्र में आता है।
मेरा तो है गुरुजी।
कहते हैं कि केतु पूर्वाभास है। ठीक है, बहुत बढ़िया। आपके 10वें घर में है, तब तो आपका कार्य ही जो है पूरा यही हो गया होगा क्या, मंत्र उच्चारण, पूजा पाठ करना, ज्योतिष करना, ये आपका मेन काम ही है, क्योंकि 10वां भाव तो कर्म का है।
जी गुरुजी, मैं 3 साल की उम्र से ही ध्यान और साधनाओं में कुछ न कुछ करते जा रहा हूँ।
हाँ, इसीलिए करते जा रहे हैं आप, क्योंकि जन्म कुंडली में आपके 10वें भाव में शनि और केतु बैठे हुए हैं। समझ में आप क्यों कर रहे हैं? 10वां भाव हमारे कर्म का होता है ना। जब हम लोग प्रोफेशन पढ़ेंगे तो हम लोग 10वें भाव को ही पढ़ेंगे, और जिसकी जन्म कुंडली के 10वें भाव में ही शनि केतु बैठ जाए तो एकदम रास्ता साफ है कि वो व्यक्ति ज्योतिष, अध्यात्म, मंत्र, तंत्र, ये सब करेगा, ये सब करेगा। अध्यात्म के प्रति उसकी ज्यादा रुचि रहेगी। जितना भी गुप्त ज्ञान है, गुप्त ज्ञान जी, तो 8वें में केतु है तो 8वां भाव तो खुद ही ज्योतिष का है। तो बड़ी कठिनता के साथ आपको ये काम करना पड़ेगा, लेकिन करेंगे
बड़ा डिस्टर्ब हो रहा है गुरु।
जी।
केतु से आगे चलिए गुरु जी, केतु रोक रहा है,
हाँ, रोक रहा है, हमारी आवाज नहीं आ रही क्या? हाँ जी,
ये पहले बड़ा अवरोध पैदा हो रहा है गुरु, कहा हम लोग सुने ही नहीं।
केतु आगे और रोक रहा है।
कोई बात नहीं। अब देखिए, जो गुप्त ज्ञान होता है ना, गुप्त ज्ञान, वो भी केतु है। आज चालू है रिकॉर्डिंग। जितने भी रिसर्च के कार्य हैं, जो लोग पीएचडी उचडी करते हैं, रिसर्च करते हैं, पीएचडी करते हैं, शनि, अब मान लीजिए व्यक्ति की उम्र 30 साल से कम है, किसी भी व्यक्ति, मतलब चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, व्यक्ति की उम्र 30 साल से कम है, और गोचर के शनि केतु पर आ गए हैं, तो वो क्या करे भाई, उससे बोलो अपनी रिसर्च कंप्लीट करो, वो अपनी पीएचडी कंप्लीट कर लेगा उस वक्त, अगर वो पीएचडी कर रहा है तो। कुछ साल नहीं, कुछ दिन पहले, कुछ दिन नहीं, कुछ महीनों पहले एक हमारे पास कुंडली आई थी, वो केमिस्ट्री से एमएससी कर रही थी, भाई जो हमारे सब्जेक्ट था, वो लड़की थी, शादी हो चुकी थी उसकी। तो उसका पूछ रहा था कि हमारी पीएचडी कंप्लीट ही नहीं हो रही है, और हमने देखा कि शनि का गोचर अभी केतु पे होने जा रहा है उसकी कुंडली पर, कुंभ राशि में केतु थे उनके। हमने कहा जैसे ही शनि ट्रांजिट करेंगे आपकी पीएचडी पे आपका खूब मन लगेगा और ये कंप्लीट हो जाएगी। अभी तो बात नहीं हुई है, लेकिन पक्का इस वक्त कंप्लीट हो जाएगी उसकी। तो जितने शोध कार्य, पीएचडी का काम, थेसिस लिखना, ये सब किसका कार्य है? ये सब जो है केतु का कार्य है। विचारों की स्पष्टता, कि उस व्यक्ति के एकदम विचार क्लियर है कि उसको क्या करना है क्या नहीं करना है। राहु भ्रम है, केतु क्लियरेंस है, एकदम क्लियर कर देते भाई ये है विचारों की स्पष्टता, ये केतु है। लेकिन केतु भी कहीं ना कहीं भ्रम के कारक हो जाते हैं, राहु से संबंध हो जाता है, 180 डिग्री पर है,
जी जी।
तो इनका मस्तिष्क में भ्रम व्यक्ति के कर देते हैं केतु भी। लेकिन अगर केतु जन्म कुंडली में अच्छा है तो उसके मस्तिष्क में स्पष्टता रहेगी, क्लियर कट रहेगा वो व्यक्ति, कंफ्यूजन नहीं रहेगा उसको।
गुरुजी राहु के भ्रम में और केतु के भ्रम में क्या है?
राहु का भ्रम चालाकी, राहु का भ्रम चालाक वाला भ्रम है। ये वाला भ्रम आपका ऐसा भ्रम है जिसमें आप सही हैं। राहु का भ्रम हो सकता है झूठा हो, केतु का भ्रम हो सकता है सही हो, पूर्वानुमान लग जाएगा। ये दोनों में अंतर है। तो शनि जब गोचर के शनि जब केतु पर यहां पर आएंगे, और जो लोग ये काम कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, ज्योतिष कर रहे हैं, ज्योतिष पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, या किसी अपने पूजा पाठ में लगे हुए हैं, अध्यात्म के क्षेत्र में लगे हुए हैं, परामर्श देने का कार्य कर रहे हैं, कंसल्टेंसी देने का कार्य कर रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय होगा। ठीक है दीदी, तो आपके लिए भी बढ़िया यही है। दिलीप कुमार जी भी लिख रहे हैं कि हमारी कुंडली में दशम भाव में शनि, केतु और बुध है।
शनि बुध के साथ है तो व्यक्ति की बुद्धि भी अच्छे काम करती है।
गुरुजी, अष्टम भाव में अगर कुंभ राशि में केतु और गुरु हो तो?
जी, केतु और गुरु, अभी उसकी बात करेंगे, गुरु और केतु की बात करेंगे। गुरु जीव कारक है और केतु उनके साथ आता है, तो देखिए केतु और गुरु बराबर ही माने जाते हैं। केतु तभी बोलते हैं केतु के उपाय गुरु के हिसाब से हम लोग करते हैं, तो केतु और गुरु एक ही हैं। जीव कारक यानी कि व्यक्ति की जो भी उसका जीवन है, उसकी जो दिनचर्या है, वहां पर केतु डिस्टर्बेंस का क्रिएट करते हैं। ठीक है, गुरु केतु की बात करेंगे तब हम आपको और डिटेल में बताएंगे। अभी आज शनि केतु चलाने दीजिए
ठीक है गुरु जी।
जी। तो शनि केतु सबको समझ, अब जो लोग केतु से संबंधित कार्य कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय होगा जब शनि केतु पर गोचर करेंगे। हमने बताया हमारा कन्या राशि में राहु और मीन राशि में केतु है, तो ये जो 2.5 साल है, आने वाले 2.5 साल हम लोगों के लिए, ज्योतिषियों के लिए, मतलब हम अपने लिए बताएं अच्छे होंगे ज्योतिष में, क्योंकि हम लोग तो उसी का कार्य कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आप भी अपनी कुंडली में एनालिसिस कर सकते हैं। अब बात यह आती है,
तो गुरु जी मैं भी ये कह सकता हूँ कि ज्योतिष सीख जाएंगे धीरे धीरे हम भी तब तक 2.5 साल में।
<laughs> हाँ, तो अब बात यह आती है कि जो लोग ये काम नहीं कर रहे हैं उनके लिए मैंने बताया वहां पे चेंजेस आ सकते हैं, वहां पे चेंजेस आ सकते हैं।
गुरु जी।
तो उपाय क्या किए जाए? देखिए केतु है क्या, केतु राहु और केतु, केतु वो है, वो पास्ट लाइफ आपकी है, आपकी जड़ है, जड़ जहां से आप आ रहे हैं। इसीलिए मैंने बताया कि अगर शनि केतु के साथ चले जाएं तो व्यक्ति को पूर्वानुमान, मतलब उसको ज्योतिष ऐसे ही आएगी। यानी व्यक्ति अगर केतु जहां पर बैठा है उसके कार्य को करता है तो उसको कार्य करने में ज्यादा दिक्कत नहीं आई। क्यों? क्योंकि वो चीजें उसने पूर्व जन्म में की हुई है, वो चीजें उसके पूर्व जन्म में उसने करी हुई है, इसीलिए केतु के काम को बहुत आसानी से कर लेगा। जैसे किसी के केतु थर्ड हाउस में अगर हो जाए तो थर्ड हाउस स्किल वर्क होता है, तो उस व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई स्किल वो सीखेगा भले नहीं, लेकिन होगी स्किल, और वो अगर वो करने की कोशिश करेगा तो लोगों से अच्छा कर लेगा। अब इसमें हम ग्रह भी देखते हैं, इसमें हम लोग ग्रह भी देखते हैं।
तो जिसके साथ भी केतु है, जिस ग्रह के साथ, वह उस ग्रह का कार्य उसको आता है, वह ग्रह का कार्य उसको आता है।
मेरे अष्टम भाव में गुरुदेव तो
यानी जिस ग्रह के साथ है तो वह ग्रह का कार्य उसको ऑलरेडी आता है। यानी हम ये बताना चाह रहे हैं आपको,
जैसे गुरु जी किसी के शुक्र के साथ हो, बुध के साथ हो, गुरु के साथ, आप ये कह रहे हो ना गुरु जी?
बुध, हाँ बुध के साथ है, बुध तो बुद्धि हो गई, बुध वाणी भी है, तो ऐसा व्यक्ति ना,
मंगल के साथ गुरुदेव।
हाँ बता रहे, वो ऐसा व्यक्ति जैसे बुध के साथ केतु है, तो ऐसा व्यक्ति बोलने में बहुत माहिर होगा, लेकिन केतु क्या है ना, इनिशिएट नहीं करता। वो कहता है यार आती तो है, लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति बोलने लगे ना तो उसको भी नहीं समझ में आएगा इतना अच्छा हम बोल के चले कैसे आए, हमको तो पता ही नहीं था कि हम भी बोल लेते हैं, क्योंकि वो चीज उसने कभी करी नहीं है, लेकिन उसके साथ वो बाई बर्थ जुड़ी हुई है। अगर वो काम करेगा तो ऑटोमेटिक वो कर लेगा, उसको भी जान के हैरानी होगी कि ऐसा व्यक्ति बोल कैसे लेगा। ये तो अगर इन जनरल आप उससे मिलिए तो वो ज्यादा बोलेगा नहीं, लेकिन जब जरूरत पड़ेगी तो ऑटोमेटिक बहुत बोल्ड हो जाएगा। ऐसे मंगल के साथ केतु, मंगल दुर्घटना के कारक, लड़ाई झगड़े के कारक, बदला लेने के कारक, मारपीट के कारक, एक्सीडेंट के कारक। तो ऐसा व्यक्ति क्या है कि मंगल के साथ अगर केतु आ गया तो क्या होगा, ऐसा व्यक्ति लड़ाई नहीं करेगा, लेकिन अगर उसे लड़ाई करनी पड़ गई तो औरों से बहुत अच्छी लड़ाई करेगा। मतलब इतना वो पहले सोचेगा हटाओ, जाने दो, जाने दो, जाने दो, कोई व्यक्ति नहीं मानेगा तब ये बहुत अच्छी लड़ाई लड़ सकता है, क्योंकि मंगल है। मंगल के साथ केतु आ जाए, व्यक्ति बातों के साथ चिपक जाता है, कोई उसके साथ कोई बात हो गई वो उसी के साथ चिपका रहेगा, आगे अपने आप को नहीं बढ़े, क्यों केतु कैसे बढ़ने देगा। वो बार बार कोई बात होगी घूम फिर के वहीं आ जाएगा, यार उसने ऐसा बोला था यार हमको। मतलब ये मैं वो नरेशन यूज कर रहा हूँ जो लोग ये बोलते हैं जिनका मंगल के साथ केतु होता है,
जी गुरु
बातों से चिपक जाते हैं, स्टक कर जाते हैं, वो उसको छोड़कर आगे नहीं जाते।
तो मंगल के साथ केतु की ये स्थिति है। मंगल अग्नि का कारक ग्रह भी है, तो ऐसा व्यक्ति अग्नि के कार्य को, कार्य तो खैर शनि से देखेंगे, लेकिन वहां पे भी अगर अग्नि का कोई कार्य हुआ तो ये व्यक्ति अच्छा कर सकता है, लेकिन करेगा नहीं। जरूरत पड़ेगी तो ये बहुत अच्छा करेगा। मंगल खेलकूद का कारक है, ये बहुत बढ़िया खेलकूद कर सकता, करेगा नहीं, लेकिन जब जरूरत पड़ गई तो इससे बढ़िया कोई कर नहीं सकता। तो जिस प्लैनेट के साथ केतु बैठ जाए तो उस प्लैनेट की चीज उस व्यक्ति को पहले से आती है, उसको सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जब वो काम वो करेगा, जरा सा ही नॉलेज में वो चीजें सीख जाएगा। ये है केतु। तो मैं केतु को मैं जो बता रहा था, केतु क्या है? केतु आपकी जड़ है, जड़। केतु आपकी जड़ है। जड़ मतलब रूट, रूट हो गया, रूट। तो कोई भी रूट वाला कार्य, अब रूट का कार्य क्या है? यानी किसी की बात की गहराई में पहुंच जाना, ये काम केतु का। तो ज्योतिष का काम तो यही हुआ। पुरानी चीज जैसे मेडिकल का कारक प्लेनेट भी हम लोग केतु मानते हैं, लेकिन कौन सा मेडिकल? आयुर्वेद, क्योंकि आयुर्वेद सबसे पुराना है ना, आयुर्वेद सबसे पुराना है ना,
जी गुरु जी। जी गुरु जी।
इस प्रकार से। तो आयुर्वेद में उसकी रुचि होगी। तो केतु क्या है? जड़ है, जड़। अब अगर हम ये देखें कि हमारी जड़ कौन है, हमारे पितृ हैं, हमारे पितृ हैं,
हमारे माता पिता।
जी गुरु जी।
तो हमारे पितरों का कारक भी केतु है, हमारे पितरों का कारक भी केतु है, क्योंकि हमारी जड़ तो वही है। अब जरा यहाँ थोड़ा दिमाग लगाने की बात है, ज्योतिषी विश्लेषण करने की बात है। मैंने कहा केतु नाना नानी है
जी।
और राहु दादा दादी है। केतु वो है जहां से आप आ रहे हैं, राहु है जहां आप जा रहे हैं। आप अपनी माता के गर्भ से हुए, माता कहाँ की लिंक कर रही है? नाना नानी के घर की कि दादा दादी के घर की?
नाना नानी के मातृकुल,
नाना नानी के घर की। और आपकी माता आई कहाँ? आपके दादा दादी के यहाँ आई।
पितृकुल में। जी।
तो राहु वो जगह जहां आपको जाना है, केतु वो जगह जहां से आपने चलना प्रारंभ किया।
नहीं समझ में ये बात हुई?
आगे गुरु जी।
आ गए गुरु जी, आ गए।
तो केतु हमेशा रूट है, रूट बात की गहराई, इसीलिए रिसर्च कार्य जितना भी है उसमें केतु का इन्वॉल्वमेंट बहुत जरूरी होता है। केतु का इन्वॉल्वमेंट बहुत जरूरी होता है। बुध के साथ अगर केतु हो जाए, बुध बुद्धि है
गोचर में गुरु जी।
नहीं, जन्म कुंडली में, और केतु क्या रूट है, तो ऐसा व्यक्ति ना बहुत आसानी से किसी बात की गहराई तक पहुंच जाएगा। गुरु ज्ञान है, ज्ञान, और केतु रूट है, तो ऐसे व्यक्ति को बड़े रूट का ज्ञान होता है, बड़ी गहराई का ज्ञान होता है, बड़ी गहराई का ज्ञान होता है। केतु है जहां से हमने चलना प्रारंभ किया था, तभी तो नाना नानी लिया गया यहाँ से।
जी गुरु जी।
जी गुरु जी।
और हमने कहा कि अगर हम अपने देखें, सबका देखें, तो हमारे पूर्वज ही तो हम, भाई हमारा रूट क्या, हमारे पूर्वज, तो केतु हो गए। तो अब इसका उपाय भी यहीं से जुड़ गया कि जब भी शनि केतु पर ट्रांजिट करें, गोचर के शनि केतु के ऊपर ट्रांजिट करें, तो ऐसा व्यक्ति अपने पूर्वजों का ध्यान जरूर रखे। हमने आपको एक बार बताया भी था कि अमावस्या जो तिथि है वो केतु के नाम दे दी गई, पूर्वजों के नाम दे दी गई, पितरों के नाम दे दी गई।
जी गुरु
जी गुरु जी बताया गुरु जी।
और इस दिन जरूर अपने पितरों के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। आज थी आप लोगों ने हो सकता किया हो या ना किया हो, जैसा भी।
किए हैं गुरु जी, आज किए हैं
गुरु जी मैं गया था, आपके कहे अनुसार गया था।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए दान, जितना भी आपकी यथाशक्ति है, जिस लायक आप हैं उस लायक जरूर आप वो करिए, तो आपका केतु अच्छा होगा।
जी। हमारे यहाँ हुआ है गुरु जी।
और केतु मैंने बताया ना, ज्योतिष का केतु बहुत अच्छा है।
गुरु जी एक छोटा सा प्रश्न था यहाँ पर,
हाँ जी,
एक छोटा सा प्रश्न था कि जैसे पितरों के निमित्त यदि मान लीजिए पिताजी जीवित हैं और ऐसा कोई दोष बन रहा है तो उसको पितरों के निमित्त हमें कोई कार्य करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
हाँ हाँ,
बाबा के प्रति करें।
क्या चीज?
नहीं, जैसे पिताजी जैसे जीवित हैं और पितरों के निमित्त कोई कार्य हम लोग फिर कर सकते हैं कि नहीं पिता के रहते हुए?
हाँ हाँ, बिल्कुल करते हैं भाई। भाई हाँ, जीवित से मतलब नहीं होता, पितृ मतलब अब मान लीजिए जैसे कि माता नहीं है, कुछ भी हम एग्जाम्पल दे रहे हैं, तो आप अपनी माता को जल देते हैं कि नहीं देते?
जीवित से मतलब नहीं है भाई।
जरूर देते हैं, पिता भी देते हैं, आप भी देते हैं। हाँ, ये कहा जाता है कि जो बाबा हैं, दादा हैं,
जी जी
तो उनका कार्य पिता करेंगे,
जी जी।
उनका कार्य आपके पिताजी करें, बट पिता माता का कार्य आपको करना होगा।
नहीं, जैसे माता पिता दोनों हैं और पितरों के निमित्त कोई ऐसा दोष बन रहा है तो उसके निवारण के लिए हम लोग पितरों के निमित्त कुछ कर सकते हैं कि नहीं?
आप बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं, ज्योतिषीय विश्लेषण आप बिल्कुल कर सकते हैं ज्योतिष के अनुसार।
जी जी। जी गुरु जी।
अच्छा गुरुजी इसमें
जी।
ऐसा हमारा शास्त्रीय भी विश्लेषण है गुरु जी, कर सकते हैं, ताकि हर नित्य नैमित्तिक के कार्य में आता है जलदान पितरों के लिए।
हाँ, आप नहीं, ये बिल्कुल कर सकते हैं, ज्योतिष के अनुसार तो बिल्कुल करना ही चाहिए।
तो गुरुजी जो अगर आप जैसे शनि केतु के ऊपर जब गोचर करें
सबसे
हाँ,
तो वो अपने नाना नानी की वाले पितरों का ध्यान करें या अपने परिवार?
नहीं, पितृ अब सब पूरा हो गया, आपके पूरे आ गए पितृ,
पितृ का मतलब ही होता है
सामूहिक हो गए, दोनों साइड में,
मातृ कुल
सामूहिक हो गए।
माता साइड।
और पितृ कुल मिला के पितृ होता है।
हाँ, सतपिंडन कराया जाता ना, सतपिंडन
अच्छा जी
जी
जब श्राद्ध होता है तो उसमें एक सतपिंडन की विधि होती है।
जी जी जी
सतपिंडन होता क्या है कि आपके जो जिनकी भी डेथ हुई उस जीवात्मा को पितृ में मिला देना, आत्मा को पितृ में मिला देना, यही सतपिंडन है। इसमें गवाही लगती सुनते हैं विष्णु जी की कि भाई ये उन्हीं के, हाँ इन्हीं के हैं कि किसी दूसरे के, तो विष्णु गवाही देते नहीं, इन्हीं के ही हैं ये।
जी गुरु जी।
तो सतपिंडन इसीलिए किया जाता है कि आपके पितरों को मिला दिया जाए।
जी। सप्तपिंडन बोलते हैं गुरुजी उसको।
सतपिंडन,
सपिंडी विष्णु श्राद्ध बोलते गुरुजी।
हाँ, वो तो सतपिंडी जो श्राद्ध है, हाँ वो विष्णु श्राद्ध हो गया क्योंकि विष्णु की गवाही लग रही है वहां पर।
सब हाँ, सपिंडी विष्णु श्राद्ध। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही है गुरु।
जी जी। तो इस प्रकार से उन चीजों को दिया गया। तो केतु क्या है हमारे रूट है। तो हर व्यक्ति को चाहे उस पर शनि केतु का गोचर हो ना हो, लेकिन वो तो अमावस्या के दिन अपने जरूर करे पितरों के लिए। केतु आपका जितना पावरफुल रहेगा आपको कभी भटकने नहीं देगा। एक अब जिसका शनि गोचर का शनि केतु के ऊपर जा रहे हैं तो ऐसा व्यक्ति को तो बिल्कुल करना चाहिए, वरना तो फिर अगर जॉब वॉब में है तो उसकी जॉब अब जा सकती है। अब मान लीजिए सर ये भी नहीं करना चाह रहे हैं तो और क्या करें, तो मैंने कहा ना रूट गार्डनिंग करे, जो घर में बगीचा लगाया है उस बगीचे की देखभाल, क्योंकि वो भी जड़ है, जड़ से पेड़ उगेगा तो पेड़ बनेगा आगे चल करके, तो जड़ गार्डनिंग का काम करे, बागवानी करे वो। केतु राइटिंग है, लिखना, तो ऐसा व्यक्ति लिखा करे, क्या लिखे, जिस ग्रह के साथ केतु बैठा है उससे संबंधित चीजों को लिखे, किसी ग्रह के साथ नहीं बैठा तो भाव के अनुसार लिखे।
गुरु 11वें भाव में तो क्या मतलब हुआ?
कुछ नहीं समझ में आता तो भाई कुछ भी लिखिए आप। ज्योतिष की किताब, जो किताब बोल रही ज्योतिष की जो नोट्स है उसको लिखिए, अपने नोट्स तैयार करिए, कुछ भी लिखिए ना। राइटिंग केतु है।
11वें भाव में तो,
अरे 11वें भाव में तो मित्रों के बारे में लिखिए भाई, 11वां भाव मित्र है, लिखिए मित्रों पे ऐसे लिखिए, निबंध लिखिए, कुछ भी लिखना है क्या, कुछ भी लिख सकता है आदमी। राइटिंग का काम करे,
नौवें भाव में हो तो
कहीं भी हो, धार्मिक पुस्तकों पे कुछ लिखे, धार्मिक पुस्तकों को देखकर कुछ रामायण, महाभारत तो नहीं लिखे, गीता, ये सब लिखे।
गुरुजी किसी पे टीका टिप्पणी कर दी
क्या?
इससे रामायण पढ़े, अध्यात्म
नहीं, पढ़ना नहीं, पढ़ना केतु नहीं है, लिखना केतु है, ध्यान रखिए।
जैसे गुरु जी की गीता पढ़ी उसके अपने हिसाब से व्याख्या कर दे।
हाँ, अपने हिसाब से कोई व्याख्या कर दे, लिख करके व्याख्या करे, लिख करके पेन ले हाथ में और लिखे।
गुरु जी, स्त्री के अगर सप्तम भाव में केतु हो तो उसको क्या लिखना चाहिए?
तो किस सिलसिले में क्वेश्चन है? सप्तम भाव में केतु है, विवाह के लिए प्रॉब्लम आएगी।
लिखने के
अच्छा, लिखने की बात करें, सप्तम भाव भी तो विवाह का है, विवाह के बारे में कुछ लिखिए। सप्तम भाव व्यापार का है, व्यापार के बारे में कुछ लिखिए।
हस्बैंड को चिट्ठी लिख दे।
हाँ, हस्बैंड को चिट्ठी लिखिए। कुछ भी आप लिख सकते हैं। हेलो, हाँ सर,
हस्बैंड के ऊपर प्रस्ताव लिख सकते हैं।
तो कहीं भी आप कुछ लिखिए।
फेयर करना शुरू कर दे ज्योतिष का।
<laughs> तो केतु राइटिंग है, तो ऐसा व्यक्ति फिर बच जाएगा, उसके ऊपर ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। कह रहा हम लिख भी नहीं पाएंगे, गार्डनिंग भी नहीं कर पाएंगे, अपने पितरों को दान भी नहीं दे पाएंगे। अब समस्या आ गई तो फिर मेडिटेशन, एकांत मेडिटेशन कर रहे, मेडिटेशन भी केतु है। एक ही बहुत साल पहले मैंने कुंडली देखी थी, तो हमने कहा था भैया आपकी कुंडली में शनि केतु के ऊपर आ रहे हैं तो आपकी जॉब और कुछ जा सकती है या कुछ समस्या आएगी। तो वो हमसे एक साल बाद बोले कि हमारे साथ तो कुछ भी नहीं हुआ, आपने तो पता नहीं क्या बोला, हमको तो कुछ हुआ ही नहीं। हमने कहा अच्छा, हमने क्या दिनचर्या थी आपकी? कहते देखिए हम 5 बजे उठ जाते हैं और 5 बजे उठ के श्री श्री का हम ना वो जो मेडिटेशन आता वो करते हैं। उनका बहुत बढ़िया, तो कहाँ से प्रॉब्लम आएगी? मतलब जो <laughs> वो उपाय खुद ही कर रहे हैं।
हुए।
हमने मन में सोचा, हमने कहा देखिए हमारी बात को ये प्रूव कर रहे हैं, हमारी बात को ये प्रूव कर रहे हैं। तो यानी इस बात का निष्कर्ष समझ में आया, वो खुद भाई जब 5 बजे उठ के वो मेडिटेशन करना चालू किए, उनकी जॉब में समस्या कहाँ से आएगी? तो ये उपाय है, मतलब उन्होंने खुद ही हमको सेटिस्फाई कर दिया कि जो मेरे उपाय हैं वो बहुत अच्छे उपाय हैं। तो ये इतना तो कर ही सकता है, तो बहुत सारी चीज़ों को ये काम करवा सकता है, ठीक है ना। तो केतु के ये सारे काम हैं, तो यहाँ पर वो काम कर सकता है। एस्ट्रोलॉजी पढ़े, कुछ नहीं कर सकता, एस्ट्रोलॉजी पढ़े। केतु तो एस्ट्रोलॉजी भी बताया ना, अध्ययन अध्यापन का कार्य केतु है, तो ये पढ़े, ठीक है। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो ट्रांजिट होता है वो कौन सा है?
गुरु जी इनके लिए रुद्राक्ष नहीं बताया।
केतु का रुद्राक्ष। केतु का रुद्राक्ष क्या हो सकता है? कि 8 तो था राहु का ना, 8 मुखी रुद्राक्ष किसका था?
राजपाट
राहु
राहु का था। 8 मुखी रुद्राक्ष जी क्या?
इनका नौ मुखी हो सकता है।
नौमुखी हो सकता है गुरुजी।
हाँ, 9 मुखी हो सकता है, हम एक बार बता भी देते हैं, 9 मुखी होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और सही 9 मुखी, 8 मुखी रुद्राक्ष तो राहु का है। हाँ 9 मुखी, हाँ 9 मुखी है, एकदम सही। 9 मुखी रुद्राक्ष केतु का, 9 मुखी रुद्राक्ष। लेकिन रुद्राक्ष से बढ़िया ये काम कर ले, लेकिन रुद्राक्ष भी बहुत फायदा करता है, 9 मुखी रुद्राक्ष। तो ये बात आपको क्लियर हो गई। अब आइए सबसे इंपॉर्टेंट ट्रांजिट कौन सा होता है? शनि गोचर के शनि जब जन्म कुंडली के शनि के ऊपर ट्रांजिट करे तब ये लाइफ चेंजिंग आपका ट्रांजिट है।
क्या गुरु जी?
जब गोचर के शनि आपके जन्म कुंडली के शनि के ऊपर ट्रांजिट करें, गोचर करें, ये यहां से आपकी लाइफ बदलने जा रही है, यहां से आपकी लाइफ बदलने जा रही है।
जब गोचर के शनि जन्म कुंडली के ऊपर शनि के ऊपर शनि।
जब गोचर के शनि जन्म कुंडली के शनि के ऊपर ट्रांजिट करें, जैसे अगर आपकी कुंडली में किसी में कुंभ राशि में किसी के शनि बैठे हैं इस वक्त, कोई है ऐसा व्यक्ति?
जिसकी हाँ 30, तो 30 साल की उम्र होगी उनकी आसपास
हाँ जी, मेरी बहन के हैं गुरु जी। हाँ जी, मेरी बहन के हैं गुरु
30 साल की उम्र होगी उनके आसपास,
जी। 29 साल के लगभग है जी। 29 साल के लगभग है, 28-29।
जी, या तो 30 साल होगी या तो 60
सर कुंभ राशि में शनि
या तो 30
साल होगी।
बैठे हुए हैं।
साल होगी या तो 60 साल।
भाई आपका नागेश्वर जी, आपका किसका माइक खराब है?
और ये आपका नाम भी आपका खराब है।
तो यही वो समय है जहां अब लाइफ बदलने वाली।
यही वो समय है जहां आप
कैसे?
कैसे?
गुरु जी आपने क्या बोला गुरु जी, यही वह समय है। गुरु जी आपने क्या बोला गुरु जी, यही वह समय है जो
यही वो समय है।
यही वो समय है।
किसी का भाई माइक ऑन है और वो समझते ही नहीं।
किसी
अनुराग दुबे जी आप अपना माइक बंद कीजिए।
अनुराग अपना माइक बंद कीजिए।
अनुराग दुबे जी को तो कल भी बोला गया था कि एक नया माइक खरीद लीजिए भाई, सब लोग चंदा करके इनको दे दीजिए माइक यार।
हम तो बोले हैं गुरु जी।
100 रुपए का माइक नहीं ले पा रहे भाई, कल भी बोला गया आपको।
उनका उनका बर्थडे कब है अनुराग जी?
<laughs> एक नया माइक ले लीजिए, जब वो खराब है उसके पीछे काहे पड़े, पुरानी चीज को इसे भी छोड़ देना चाहिए। खराब हो गया राहु आपका, इसे भी खराब हो जाएगा। जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है सब राहु है, जितनी भी खराब चीजें घर में पड़ी है वो राहु है जी।
गुरुजी कल हम उसी चक्कर में बाहर हो गए,
हाँ जी, भूपेंद्र शर्मा जी, तो आपकी उम्र भी 30 साल के आसपास है क्या?
कल दूसरे चक्कर में आप हमको बाहर कर दिए गुरुजी।
हाँ गुरु जी बताया 29 के उन्होंने बताया अभी।
अच्छा, भूपेंद्र शर्मा जी जी जी।
29 साल के लगभग है गुरु जी, परंतु शनि वक्री है गुरु जी।
अरे कुछ भी हो, फर्क नहीं पड़ता।
तो गुरु जी आपने क्या बताया, यही वह समय है जो क्या हो सकता है?
यही लाइफ चेंजिंग टाइम है। क्यों? क्योंकि यही उस व्यक्ति के 2.5 साल होंगे जो अगले 30 साल डिसाइड करेगा कि अगला 30 साल कैसे चलना।
जी मेरे में गुरुजी।
अब यहां आपको बहुत केयरिंग, बहुत वॉचफुल करना है अपनी लाइफ को, और आप देखिए कि आपकी जिंदगी किधर की तरफ जा रही है। यही जिधर की तरफ जा रही है, यही अगले 30 साल डिफाइन करेगी कि आपको जीवन में क्या मिलने वाला है, क्या करने वाले हैं। यही 30 साल है। अगर ये आपने अपने हाथ से 2.5 साल, मतलब आपने या कोई भी व्यक्ति जिसके ऊपर गोचर का शनि आपकी कुंडली के, जन्म कुंडली के शनि के ऊपर गोचर कर रहे हैं, अगर ये 2.5 साल आपने जाने दिए तो अगले 30 साल आपके बर्बाद हैं। आप दुनिया जहान के जो भी उपाय कर लीजिए, कुछ नहीं होने वाला। किस चीज के लिए इंपॉर्टेंट है? आपकी अपनी प्रोफेशनल लाइफ, या तो जॉब हो या तो व्यापार हो या कुछ भी काम करें, यही ये 2.5 साल निश्चित करेगा कि अगले 30 साल क्या होने वाला है आपके साथ, आपकी जिंदगी किधर की तरफ जुड़ने वाली है। इसलिए बहुत हर चीज को ऑब्जर्व करें, सतर्क रहें और कुछ जल्दी से जल्दी इधर जॉब और बिजनेस सेटल करें अपना, जो भी आपको करना है। क्या करना है वो तो कुंडली बताएगी, लेकिन करने का समय यही है। अगर ये 2.5 साल चले गए और आप अगले 2.5 साल में हम किसी के पास आए और बोले हमें उपाय बता दीजिए, हम कोई काम करना चाह रहे हैं, हो ही नहीं रहा,
वो होगा भी नहीं गुरु जी फिर, है ना।
तब उसका कुछ नहीं हो सकता। वो उपाय क्या आप जो मर्जी करा लीजिए, अब कोई भाई ब्रह्मा ही या भगवान शंकर ही आपके ऊपर खुश होकर आपको कोई वरदान दे दे तो भले आपका कुछ हो जाएगा, वरना कुछ नहीं होने वाला 30 साल तक। क्योंकि हम लोग बोलते हैं ना कि समय की बहुत उपयोगिता है। समय को जिस व्यक्ति ने बर्बाद किया, समय उसको बर्बाद कर देगा। तो वो समय कौन सा होता है? जब जन्म कुंडली का शनि पर गोचर के शनि ट्रांजिट करे, यही वो समय है जहां से आपका रास्ता खुलने वाला है। और यकीन मानिए, 2.5 साल जाने दिए, जिन्होंने भी लिख के दिया कि हमारे है, तो अगले 30 साल क्या होगा ये आपको बताने की जरूरत नहीं है। भले आपकी कुंडली बहुत ज्यादा राजयोग बता रही हो, क्योंकि जो मैं ये फलादेश कर रहा हूं, जो मैं ये गोचर का सिद्धांत बता रहा हूं, ये आपकी कुंडली कोई भी हो, लग्न कोई भी हो, कोई भी दशा चल रही हो, खराब चले अच्छी चले, यही घटित होगा आपके साथ। अब जन्म कुंडली के शनि पर गोचर का शनि ट्रांजिट कर रहा है, दशा भी आपको बहुत अच्छी मिली, ये जंप हाई लगेगी, एकदम हाई जंप लगेगी।
कुंडली के शनि पर।
तो यही लाइफ चेंजिंग समय है और यही 2.5 साल आपके अगले 30 साल का डिसाइड करेंगे कि आपकी लाइफ कैसी रहेगी।
हाँ, डिसाइड करने वाले कैसी रहे, इस
आपको उस 2.5 साल में अपने अच्छे से मेहनत करके अपने काम धंधे को अच्छे से जमाना है, सेट करना है।
सेटल कर लीजिए, कोई उपाय की आवश्यकता नहीं है। दशा अच्छी चल रही है तो भाई वो जल्दी हो जाएगा, दशा खराब चल रही होगी तो थोड़ी कठिनाई आएगी, लेकिन हो जाएगा, थोड़ी कठिनाई आएगी, हो जाएगा।
लेकिन ये 2.5 साल चले गए तो चाहे दशा चाहे जितनी अच्छी आ जाए, गोचर नहीं मिल पाएगा। और पराशर का सिद्धांत है, कोई भी इवेंट तभी होगा जब दशा, योग और गोचर तीनों मिले।
इवन 2.5
उसमें सबसे इंपॉर्टेंट गोचर होता है, सबसे इंपॉर्टेंट गोचर होता है।
7 8।
इसीलिए जिसकी भी कुंडली में शनि के ऊपर शनि का गोचर हो रहा है, जन्म कुंडली के शनि पर गोचर के शनि का गोचर हो रहा है, तो आप मान के चलिए ये वो टाइम है आपका। मैं अपना ही एग्जाम्पल देता हूं, 2009 में या 8 में आप देखेंगे सिंह राशि का पर शनि चल रहे थे।
गुरु जी
देख लीजिए आप, मैं दिखा देता हूं, 2008 या 9 मुझे याद है। ऐसे ये गोचर ये रखा है, ये वाला गोचर है, यहाँ पे देखिए मैं लेके चलता हूँ, 2017 में 2008 आ गया। देखिए शनि सिंह राशि के दिख रहे हैं आपको, दिख रहे हैं सबको?
जी गुरु जी।
जहां मेरा कर्सर जा रहा है नहीं दिख रहे?
जी जी गुरु जी।
जी गुरु जी दिख।
शनि सिंह राशि के हैं, है जी।
जी गुरु जी दिख रहे हैं गुरु जी।
और मेरी जन्म कुंडली में भी शनि सिंह राशि के हैं। मेरी देखिए आपने क्या होगा, बड़ा कर दिया हमने, शनि देखिए सिंह राशि के वक्री 2008।
नहीं दिख रहा गुरु जी ऊपर तो।
हमारी कुंडली में भी शनि सिंह राशि के हैं। तो यही वो समय था जब हम एक छोटे ऑर्गेनाइजेशन से बड़े ऑर्गेनाइजेशन में गए। काम वही था मेरा, पहले हम छोटी कोचिंग में पढ़ाते थे, फिर एक कॉर्पोरेट कोचिंग में चले गए। यही वो समय था, मुझे इसी समय का इंतजार था। मुझे लग रहा है ये आने वाला है, ये करवाएगा, कुछ करवा दिया। और मेरे ऊपर उस वक्त शनि की अंतर्दशा चल रही थी, और शनि मेरे मकर लग्न की कुंडली है, तो शनि मेरे लग्नेश थे, तो उसने अच्छा जंप करवा दिया मुझे। लेकिन हम कह रहे हैं कि दशा चाहे किसी भी चलती, बट ये शनि के ऊपर शनि का जो हमारी कुंडली में गोचर हो रहा था 2008 में, इसने सेटल कर दिया।
गुरु जी ये बात सही है। 2000 आज से 15 साल पहले अगर मैं गोचर को पीछे घुमा के देखूं तो गुरु जी मैं जो 15 साल पहले काम करना शुरू करा था अभी भी वही कर रहा हूँ और अगले 15 साल भी वही करूंगा। उसके बाद जाके जब 15 साल बाद दोबारा से जब शनि का गोचर आएगा तो मैं 60-62 साल का हो जाऊंगा।
वही करेंगे। जी जी बिल्कुल सही। तो उस वक्त आप चाहें तो कुछ और अपना काम कर ले। अब ऐसा नहीं है, आपकी कुंडली में शनि के ऊपर, सॉरी गोचर के शनि जब राहु पे ट्रांजिट करेंगे तो आप कोई नया काम सोच के कर सकते हैं, नया काम कोई सोच करके कर सकते हैं। या जो आपने कल कहा था के.एन. राव साहब ने लिखा 12-15 साल तो अच्छा चलेगा, यही है वो टाइम, क्योंकि 15 साल बाद शनि के सामने शनि आएंगे
जी।
तो वो 15 साल तो डिसाइड हो गया। अब जब शनि के सामने शनि आएंगे तो शनि की सातवीं दृष्टि जाएगी शनि पर, हो सकता है कुछ और उसको जंप करवा दे।
हाँ गुरु, शनि की सातवीं दृष्टि शनि पे आ रही है गुरु जी, सही कह रहे हो।
आएगी आएगी, बिल्कुल आएगी। तो वो 15 साल, ये 15 साल बाद कुछ नया आपसे करवा सकते हैं किसी से भी, जिसका भी होगा। इसीलिए राव साहब ये बात लिखते हैं कि 15 साल तो व्यक्ति के अच्छे समय हो गए, बट हम कहते हैं कि 30 साल के लिए अच्छा हो गया। और ये उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो अभी उम्र में 30 साल के आसपास हैं।
गुरुजी आपका म्यूट हो गया एकदम, आपका हाथ लग गया गुरुजी।
हाँ ठीक है, आप सही है
जी, अब सही है।
तो ये उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है जिनकी उम्र 29, 30, 31 के आसपास होगी, 1-2 साल तो हो ही सकता ऊपर नीचे। इस वक्त वो वॉच करें और ये 2.5 साल का सदुपयोग करें तो अगला 30 साल उनका पार है। तो शनि के ऊपर शनि का गोचर इस प्रकार से चीजों को देगा। एक्चुअली शनि क्यों देता है शनि के ऊपर शनि का? क्योंकि शनि जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, डिसिप्लिन है, फोकस है, फोकस। तो अब तो भाई अब आपको डिसिप्लिन में रहना ही होगा, आपको तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी ही होगी। जॉब में आएंगे तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, तो ये टाइम है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने का, ये टाइम है रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने का। 30 साल तक व्यक्ति की एजुकेशन भी लगभग लगभग कंप्लीट हो जाती है। कोई ऐसा तो एजुकेशन नहीं बचती 30 साल के बाद, कुछ अगर ले रहा है तो लेता रहे आगे, लेकिन इसमें तो वो अपनी जॉब सेटल कर ले। इस पीरियड को और अच्छा बनाने के लिए वो क्या करे, सात मुखी रुद्राक्ष, सात मुखी रुद्राक्ष, सात मुखी रुद्राक्ष शनि का है, अपने गले में चांदी में धारण कर ले, चांदी के लॉकेट बना करके धारण कर ले। ये 2.5 साल उसके और अच्छे हो जाएंगे, जितना वो सोचा उसे और अच्छा मिलने लगेगा। सात मुखी रुद्राक्ष। और क्या करें, शनि की कोई भी वस्तु, चाहे वो तेल हो सरसों का, चाहे वो पानी वाला नारियल हो। देखिए सूखा नारियल राहु का प्रतीक है, सूखा नारियल राहु का प्रतीक है और पानी वाला नारियल शनि का प्रतीक है। आप देखते हैं जब आप कोई अपना कोई भी दुकान ऑफिस सेट करते हैं तो पंडित जी पानी वाले नारियल पे लाल कपड़ा लपेट करके आपके मंदिर में रखवा देते हैं। क्यों?
जी गुरुजी।
क्योंकि वह पानी वाला नारियल आपका शनि हुआ, आपका कर्म हुआ, आपका डिसिप्लिन हुआ, आपका फोकस हुआ और आपका मंदिर बृहस्पति हो गया। हमने कई बार बताया शनि बृहस्पति के साथ सबसे अच्छा फल देता है। तो जहां नहीं है वहां पर हम लोग अपने पूजा पाठ से, अपनी गतिविधियों से वो काम करवा लेते हैं। तो जिसमें भी ये प्रॉब्लम आ रही है अपने करियर को लेकर, ये 2.5 साल सेट करना है जिसको, या कभी भी दिक्कत आए, शनि की वस्तु ले लीजिए, काला तिल ले लीजिए, पानी वाला नारियल ले लीजिए, सरसों का तेल ले लीजिए, और भी लोहा ले लीजिए, जो भी शनि की वस्तु है उसको ले जाकर के, अब सारी वस्तु नहीं लेनी आपको, कोई एक ले लीजिए, उसको ले जाकर के मंदिर में चढ़ा दीजिए, मंदिर में रखाइए। क्यों? आपने शनि को बृहस्पति पे मिला दिया अपने कर्मों के द्वारा, आपने शनि को मिला दिया बृहस्पति से। और जब शनि आपका बृहस्पति, अब एक बार नहीं करना है, आप हर शनिवार करते जाइए। कोई जरूरी है कि नारियल ही चढ़ा रहे भाई, 25-30 रुपए का नारियल पानी वाला छोटा वाला आता है, मंदिर में चढ़ा दिया, हफ्ते भर में 25-30 रुपए तो खर्चा कर ही सकते नहीं है। लोहे की कील है।
गुरु जी किसी भी मंदिर में चढ़ा सकते हैं, तो
किसी भी मंदिर में, किसी भी मंदिर में क्या चढ़ाना है, तोड़ना उड़ना नहीं है,
गुरुजी चढ़ाना या तोड़ना, गुरुजी चढ़ाना या तोड़ना है जी।
चढ़ा आइए मंदिर आप में जाके दे आइए नारियल। बाकी नारियल, पानी वाले नारियल की पूजा की विधि बहुत सारे उसके उपाय हैं। देवी की पूजा हमेशा नारियल से ही बिना पूरी नहीं होती
जी।
जी गुरुजी।
और यहाँ पर भी वो शनि के रूप है। आप देखिए कलश की स्थापना की जाती है आपके यहाँ, कलश और मंदिर में रखवा दिया जाता है बृहस्पति, उसमें हल्दी उल्दी भी डाल दी जाती है, देखा बृहस्पति हो गए। धनिया उनिया भी लोग डाल देते हैं, कमल गट्टा डाल देते हैं, शुक्र हो गए।
पौड़ी दिया जाता है लक्ष्मी का।
और नारियल लाल कपड़े से लपेट के रखवा देते हैं। तो क्या हो गया, शनि आपने रखवा दिया कहां पर, गुरु के साथ। आजकल एक गलत चीजें होने लगी, अब वो क्यों होने लगी ये तो मुझे भी नहीं पता है। पहले जब भी कोई किसी की कोई दुकान है, किसी की कोई शॉप है, जब वो खोलता था तो घी का दिया जलाता था, घी का। आजकल उसकी जगह तेल ने ले ली, तिल का तेल। गलत है ये, क्योंकि तिल का तेल तो शनि का रूप हो गया, उसको जलाने से क्या फायदा। जो घी होता है, स्पेशली गाय का घी, वो शुक्र का प्रतीक होता है। शुक्र मतलब लक्ष्मी। आप अपने मंदिर में शुक्र यानी लक्ष्मी की आप पूजा कर रहे हैं, तो घी, देसी घी का दिया जरूर जरूर जलाना चाहिए। चाहे अपने घर का मंदिर हो, चाहे दुकान का मंदिर हो, या आपके ऑफिस का हो, कुछ भी आप जो भी आपके प्रतिष्ठान है, वहां पे आपको सवेरे सवेरे ये जरूर चलाना चाहिए देसी घी। लेकिन हम देखते हैं लोग तिल का दिया जला रहे हैं, गलत है, तो उन्हें समस्या तो आनी है, आज नहीं तो कल आएगी।
रिफाइंड जला रहे सर, रिफाइंड
है
रिफाइंड जला रहे, रिफाइंड
फाइन,
रिफाइंड जला रहे हैं।
गुरु जी ये कह रहे हैं कि लोग अब रिफाइंड ऑयल से जला रहे हैं।
गुरुजी वो करे रिफाइंड जला दे, रिफाइंड बोलते तेल को। हाँ।
रिफाइंड जलाइए चाहे जो जलाइए, दिक्कत तो आएगी, दिक्कत तो आएगी। तो जिसका जो विधान बताया गया उसी विधान को, वो बड़ा साइंटिफिक है, बड़ा साइंटिफिक है। सवेरे ऑफिस खोलने के बाद या अपनी दुकान या कोई भी प्रतिष्ठान खोलने के बाद मंदिर की सफाई कर रहे हैं। मंदिर की सफाई क्यों कर रहे हैं आप डेली? आपका राहु सही हो रहा है।
बृहस्पति को मजबूत करने।
राहु सही होने का मतलब आकस्मिक घटनाएं आपके साथ नहीं घटेंगी। तभी रोज नहीं मंदिर की सफाई कर देते हैं लोग। नारियल रखा ही हुआ शनि बृहस्पति में मिला हुआ है, घी का दिया जला दिया, शुक्र आप ले आए, लक्ष्मी का कारक ले आए। अब आपने वहां तिल का दिया जला दिया, आप शनि को लाए, शनि की चीज के उदासीनता के कारक, दुखों के कारक, तो अपनी आपने न
स्वयं के हाथों से दुखों का आयोजन कर दिया।
समझी में जबरदस्ती दुख पाल लिए। जो तेल का दिया है वो हमारे यहां दीपावली में एक जलाने का विधान है बस। और
हाँ गुरुजी, सरसों का तेल का दिया दीपावली में जलाते हैं, सही कहा गुरुजी आपने।
जी, और मंदिर में जाकर के शनिवार को वहां पे आप तेल का दिया जलाइए। क्यों? क्योंकि तेल शनि हो गया, मंदिर बृहस्पति का स्थान है, वहां जलाइए।
मन।
अपने प्रतिष्ठान में तो आप शुक्र का ही काम करिए, शुक्र यानी देसी घी का ही दिया जलाइए। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो डेली बेसिस पर व्यक्ति को करना चाहिए। ज्योतिष आपको ये बताती है कि क्या काम करना है।
गुरुजी कोई कोई ये भी बताते हैं कि हनुमान जी की पूजा में चमेली के तेल का दीपक जलाइए, ऐसा भी होता है
जला सकते हनुमान जी की पूजा में। हम तो कह रहे हैं भाई, अब जो प्रतिष्ठान की मैं बात कर रहा हूं, अब वो अलग अलग देवी देवता की पूजा के लिए अलग अलग विधि विधान है, उनको जो बताया जा रहा है वो फॉलो कर सकते हैं।
जी?
लेकिन मैं जो बता रहा हूँ वो प्रतिष्ठान अपने ऑफिस में, उस ऑफिस की बढ़ोतरी कैसे हो, उसकी किसी की दुकान ना चल रही हो, मतलब कोई भी ऑफिस काम न करना बंद कर दे, तो वहां पर बृहस्पति कमजोर हो रहे हैं।
धर्म
क्यों? क्योंकि बृहस्पति धन संपत्ति के कारक हैं,
जी।
आपके भाग्य के कारक हैं, आपके सुखों के कारक हैं। तो बृहस्पति कमजोर नहीं होने देना है। इसके लिए कम से कम बृहस्पतिवार को या तो केसर का तिलक या तो हल्दी का तिलक लगाइए और विष्णु जी की स्थापना वहां करिए। स्थापना मतलब उनका पूजा पाठ करिए और विष्णु सहस्त्रनाम या नारायण कवच, ये बुध का प्रतीक और बुध व्यापार है, तो ये जरूर करना चाहिए बृहस्पतिवार या बुधवार को।
भाइयों किसी का माइक डिस्टर्ब कर रहा है, माइक बंद कर लो।
तो इससे क्या होता है, बुध अच्छा होगा तो व्यापार अच्छा हो जाएगा, बृहस्पति अच्छा होगा तो बाकी चीजें अच्छी हो जाएंगी। इस प्रकार से चीजों को सुधारा जा सकता है।
सर अगर गुरु नीच गया तब भी तिलक लगाए सर।
हम प्रतिष्ठान की बात कर रहे हैं, अपने प्रतिष्ठान में बाहर चौखट पर केसर का या
ठीक है ठीक।
हल्दी का तिलक जरूर लगाएं, अपने ना लगाएं, अपने भी लगाना चाहें तो लगा लें।
इस प्रकार से तो शनि के ऊपर शनि का जब भी गोचर होगा तो ये बहुत अच्छा समय होता है, बहुत अच्छा समय होता है। किस लिए अच्छा होता है समझ में आ गया, इसको कैसे और सही करें वो भी मैंने बता दिया।
गुरु जी,
अब आइए शनि का बुध पर से गोचर, ये बहुत अच्छा गोचर माना जाएगा। जन्म कुंडली के बुध पर
गुरु जी,
गोचर के शनि का,
गुरु जी एक बात पूछनी थी,
हाँ
जैसे 2.5 साल अगर निकल गए किसी कारण से या नहीं जानकारी में हुआ, तो उसके बाद अगर दृष्टि ली जा सकती है?
लगाइए, प्रयास करिए, कुछ हो जाए तो बताइए। समय चला गया, चिड़िया चुग गई खेत, अब क्या किया जाए।
नहीं, इसीलिए गुरु जी हमने पूछा ना।
कोशिश नया रिसर्च में शामिल हो जाएगा दृष्टि पे।
अब वही है ना, तो समय की इंपॉर्टेंस है, सारी इंपॉर्टेंस किस चीज की है? समय की है। समय चला गया तो क्या करेंगे बताइए?
जी गुरु जी,
दरखास्त लगाइए जाके भगवान जी के पास, मान ले तो ठीक है, हमारी तो कोई औकात ही नहीं, हम लोग तो आम इंसान हैं, हम लोग तो ग्रहों से संबंधित चीजों को बात करते हैं।
गुरु जी
जी जी।
शनि के ही गोचर पे गुरु जी हमने कर्मकांड का शुरुआत अच्छे तरीके से पूर्ण रूप से किया था, तो इसका मतलब कि जीवन भर के लिए है कर्मकांड।
यही करना, या शनि जब राहु के ऊपर आएगा तो आप और नई चीजों को कर सकते हैं।
राहु था गुरु जी, राहु पर भी बीत गया साथ में।
हाँ, और बीत गया और आगे बढ़ रहा होगा,
अभी राहु का शुरुआत था, ज्योतिष सीखने लगे, राहु के साथ थे तो ज्योतिष सीख रहे हैं।
ठीक है, वो भी आपका बढ़िया चलेगा। मतलब कर्म कांड में ही सब ज्योतिष ज्योतिष सब आ जाते हैं, पूजा पाठ।
जी जी।
समय चला गया तो देखिए आप क्या कर लेंगे, हम क्या कर लेंगे, कोई भी क्या कर लेगा। इसीलिए तो समय को नहीं जाने देना चाहिए, समय का सदुपयोग करना ही तो इम्पोर्टेंट है। चलिए अब आइए, शनि का अगर बुध पर से गोचर चल रहा है, बुध पर, तो बुध क्या है? व्यापार है, बुध एजुकेशन है, ट्रेडिंग का काम है, आपका कोई भी स्वतंत्र व्यवसाय है, इन सब के लिए बहुत अच्छा समय आ जाएगा। अब मान लीजिए कोई भी बुध एजुकेशन है और कोई एजुकेशन का व्यापार कर रहा है, स्कूल चला रहा है, कोचिंग चला रहा है, या उसमें काम कर रहा है, और उसकी कुंडली पे शनि का बुध का या कोई भी व्यापार कर रहा है XYZ, उसके लिए बड़ा अच्छा समय होगा। इसीलिए शनि जब बुध के कांटेक्ट में आता है तो उसके व्यापार की ग्रोथ होती है। आपसे लोग पूछने आते हैं ना हमारे जरा व्यापार में ग्रोथ कब आएगी बताइए, तो आप देखिए गोचर का शनि जब जन्म कुंडली के बुध पर से गुजरेगा, वहां से पास होगा, वह समय होगा उसके व्यापार की ग्रोथ का।
और वहां पर आप उसकी दशा देख लीजिए, अगर वो दशा उस वक्त उसको सपोर्ट कर रही है तो एकदम छलांग लगाएगा वो, और बोल दीजिए तैयार हो जाइए, जितनी जगह अपने व्यवसाय को फैला सकते फैला लीजिए।
मेरा है गुरुजी,
बस अपने व्यवसाय को फैला लीजिए।
अगर गुरुजी कोई व्यवसाय ना करता हो तो
क्या क्या बोल रहे हैं?
अगर कोई नौकरी करता हो, व्यवसाय ना करता हो, व्यवसाय शुरू कर दे,
नया व्यवसाय स्टार्ट कर सकते हैं। अरे एजुकेशन का काम कर सकते हैं, शिक्षा ले सकते हैं। 30 साल से पहले ये काम हो गया तो जो बच्चा एजुकेशन ले रहा है उसके लिए बड़ा अच्छा समय है। जो भी वो उस वक्त एग्जाम देगा पास हो जाएगा। दशा भी देख लीजिएगा, जो भी एग्जाम देगा पास हो जाएगा। कोई कंपटीशन दे रहा तो वो निकल जाएगा, कोई कंपटीशन दे रहा तो निकल जाएगा। कोई नया व्यापार स्टार्ट कर सकते हैं। एक बार चौबे जी ने हमसे बोला था, शायद ऐसी बात हुई थी तो हमारे दिमाग में बात क्लिक कर गई थी। दिमाग में बात क्लिक कर जाती तो हम उसको करने की कोशिश करते हैं। इन्होंने बोला था कि क्या बोला था आपने चौबे जी, याद है कुछ वो कि फ्रेंचाइजी वाला काम स्टार्ट करें
जी।
तो दिमाग में हमारे है वो चीज़ें, हम इसको मतलब, लेकिन कोई भी अगर स्टार्ट करेगा तो वो हमारी गाइडलाइन के अनुसार ही भविष्यवाणी करेगा। उसके लिए हम वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। रोज सोचते हैं लिखें, लेकिन लिख नहीं पा रहे। अभी शनि केतु के ऊपर आएंगे तो लिखना चालू करेंगे।
ये गुरु जी हमने कहा था।
अच्छा, आपने कहा था
वही तो हम लोग सभी लोगों का इच्छा है
कि कुंडली में क्या क्या बातों को देखना है, कुंडली में क्या क्या बातों को देखना है। आप जब भी कोई भी मतलब जहाँ पे भी आप हैं तो एक बढ़िया ऑफिस तैयार करके जैसा भी आप बनाए उस गाइडलाइन के थ्रू करेंगे तो कभी गलत नहीं होगा। आपको टाइम लगेगा, आपको आधा घंटा लगेगा, पौन घंटा, लेकिन फलादेश आपका 100% सही जाएगा। हमें इतने साल हो गए लेकिन मुझे भी आज कुंडली देखने में आधा से पौन घंटा में लगता है। ये जो जल्दबाजी वाला चक्कर है यही तो खराब कर देता है। सारी चीजें देखिए, क्या क्या देखना उसके रूल्स में सेट कर रहा हूँ, उसी रूल को वन बाय वन देखते जाना।
केतु की बात स्टार्ट हुई तब से जो है दिक्कत ही आ रही है।
क्या
केतु तो बड़ा परेशान कर रहे हैं।
क्या हो गया?
केतु तो सुना चाहिए।
आवाज नहीं आ रही क्या हमारी?
जी आई है।
जी।
अच्छा, तो हम बता रहे थे कि कैसे किसी भी कुंडली देखने का सिस्टम कैसे कैसे वो, जैसे आप नहीं देखते कि डोमिनोज पिज्जा वाले खोल लेते हैं और उनकी गाइडलाइन होती है, उसी गाइडलाइन के अंडर में वो अपना पिज्जा तैयार करते हैं।
जी गुरु
जी गुरु जी।
वही सिस्टम यहाँ अप्लाई करना है। उसके साथ साथ मैंने 2-3 लोगों से और बात हुई है कि रत्नों का काम भी हम चालू कर रहे हैं, रत्नों का, तो उसकी भी आप सीधा माल वहाँ से उठाइए, जो भी आपका प्रॉफिट होगा वो आप मार्केट में, और मार्केट से बहुत कम रेट पर, भाई आप मार्केट पे हैं तो मार्केट के रेट पे बेचेंगे।
बहुत बढ़िया गुरु जी।
तो वो, और वो चूंकि हमारे सुपरविजन में रहेगा तो वहाँ डुप्लीकेसी का काम नहीं रहेगा,
बहुत
डुप्लीकेसी खत्म।
अति सुंदर,
अति सुंदर है गुरु जी।
हाँ, तो उसमें हाँ, कि कुंडली कैसे बनेगी, कितने चार्ज आप रखेंगे, कुंडली देखना है तो किन किन बातों को क्या क्या देखना है और क्या क्या चीजें कैसे कैसे देखी जाएंगी,
और सभी एक ही वो चलाएंगे सर ऐप्स।
हाँ, सभी पूरा सिस्टम, मतलब पूरा ऑल ओवर इंडिया में अगर ये हमारा प्लान बना तो हम डालने की सोचेंगे, तो आप जिसको भी ले सकते हैं वो लेना चाहें तो लेंगे, लेकिन अभी प्लान है।
हम लेंगे गुरुजी।
गुरुजी बनाओ, जल्दी बनाओ गुरुजी।
वो सिस्टम जो चलेगा।
विचार है गुरुजी, हम सबके लिए बहुत सौभाग्य होगा हम सभी।
और उसमें जितने भी जो कड़ियां होंगी फ्रेंचाइजी की वो आपस में कनेक्टेड रहेंगी। उस कनेक्टेड में एक हमारा R&D department रहेगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, जिसमें को हम सुपरविजन करेंगे कि भाई कहीं भी किसी भी सिस्टम में प्रॉब्लम आ रही है फलादेश करने में, तो वो चीजें वहां से वहां भेज दी जाएंगी और वहां से उसको तुरंत उसका रिस्पॉन्स दे दिया जाएगा। मान लीजिए कोई भी व्यक्ति बैठा हुआ है और वो उसको समझ में नहीं आ रहा है, तो वो R&D department को ट्रांसफर होगा, वो उसका सोल्यूशन करेगा और तुरंत उसको बता, अगर उससे भी नहीं होगा तो उससे सीनियर, उससे सीनियर हमारे पास आ जाएगा, तो वो तुरंत वहां से वहां ट्रांसफर होगा। इससे क्या है कि और जितनी भी नई चीजें आ रही हैं उन सब पे रिसर्च कर करके इम्प्लीमेंट करते जाना है उसको, तो इससे पूरे इंडिया में एक सिस्टम बन जाएगा। ये जितना ठगी काम चल रहा है कुछ भी, आज तो हम बहुत गुस्से में आ गए थे, एक व्यक्ति से मेरी बात हो रही थी राजस्थान में, वो हमारा वीडियो देखते हैं यूट्यूब पर, सुनेंगे तो भी समझ जाएंगे, मतलब उनकी उम्र 80 साल के आसपास है। वो कुंडली हमको पता ही नहीं, वो बोले थे कुंडली उनके बच्चे का, कहा तो ठीक है आप बुक कराइए, वहाँ आएगा तो देखा जाएगा। बोलते नहीं आप हमारे साथ डिस्कस करिएगा। हमने कहा क्या डिस्कस करेंगे, तो कह रहे हैं कि हमको भी आता है। हमने कहा अच्छी बात है भाई, तो बताए उम्र है, तो हमें लगा वाकई नॉलेजेबल होंगे। तो हमने कहा अभी कौन कौन सी कितनी बुक आपने पढ़ ली, सब गायब, सब गायब। तो कहते नहीं नहीं हमने बुक नहीं कोई पढ़ी है, हम तो गांव में रहते हैं। हमने कहा गांव में रहे चाहे शहर में रहे, किताबें तो वही रहेंगी ना।
गुरु किताब पढ़नी पड़ेगी।
भाई तो इसका मतलब कि सब गायब है। अब वो हम उनको बेसिक चीजें नहीं क्लियर है। हमने उनसे कहा कि आप मुझसे बहुत बड़े हैं, मैं आपका सम्मान करता हूँ, लेकिन मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप कुंडली देखना छोड़ दीजिए। कहते हैं क्यों? हमने कहा आप जो है पूरे ज्योतिष समाज को बर्बाद कर रहे हैं, क्योंकि आप एक बुजुर्ग व्यक्ति हैं, आपके लोग
बदनाम भी कर रहे हैं।
आपके ऊपर लोगों का ट्रस्ट आसानी से हो जाएगा, और जो हमारे जो नए बच्चे आ रहे हैं उन पर लोग का ट्रस्ट कम होगा, भले नॉलेज ज्यादा हो, लेकिन आपकी चूंकि उम्र ज्यादा है तो लोग आप पे ट्रस्ट करेंगे। और आपका फलादेश ये है कि आपको ABCD नहीं आती, तो जो नए बच्चे होंगे उनको तो कहेंगे इसको तो कुछ भी नहीं आता होगा। हमने कहा अनजाने में सही, लेकिन आप पूरे ज्योतिष को बर्बाद कर रहे हैं। हमने कहा ये बहुत बड़ा पाप है किसी के करियर के साथ खेलना। आप भले बड़े हैं हमसे, हम आपका सम्मान करते हैं, लेकिन जो बात सही है वो मुझे सही कहने में गलती नहीं है, कोई अफसोस भी नहीं है मुझे, और ये हकीकत है भाई। अगर कोई जरूरी है कि हमें सब कुछ आता ही हो, अरे नहीं आता हाथ जोड़ लो भैया नहीं आता, जबरदस्ती घुसने की क्या जरूरत है। आता है तो एकदम फुल प्लेस में आता।
हाँ, मैं
तो ये चीजें यहाँ पर है।
मंगलवार को कुमार अवस्था का बता रहे हैं।
है क्या?
हाँ गुरुजी, मैं ये बोल रहा था, अभी अभी आपने जो विचार रखे रत्नों के विषय में और ये सब फ्रेंचाइजी के विषय में बहुत उत्तम है गुरुजी।
जी,
पूरा भारतवर्ष में एक अच्छा मैसेज जाएगा।
हाँ,
और फिर धीरे धीरे ज्योतिष के ऊपर सब लोग ट्रस्ट करेंगे।
हम सभी लोग गुरुजी इससे फ्रेंचाइजी खोल लेंगे आपके समर्थन से।
<laughs> हाँ, उसका पहले हम वो एक वो तैयार कर लें,
आपके मार्गदर्शन में रहेंगे गुरुजी।
गुरुजी आपके आशीर्वाद से सारा काम होगा।
हाँ, वो वही एक जो दिमाग में खाका तैयार है हमारे अभी, वो उसी को जरा हम थोड़ा वर्कआउट करना पड़ेगा। टाइम तो नहीं मिलता, लेकिन वर्कआउट हम करेंगे जल्दी उस पर।
नहीं, बिल्कुल
सौभाग्य
बिल्कुल करिए।
और उसी बुकलेट के अंदर में आपको काम करना है। बस किसी ने क्वेश्चन पूछा क्या प्रोसीजर है देखने का, और जो आपका वो तैयार होगा, क्या नाम है जिसको प्रेस्क्रिप्शन बोलते हैं ना, जो क्या नाम है लेटर पैड होता है, लेटर पैड पे पहले से सारा सब कुछ लिखा होगा, आपको बस उसी के आगे टिक कर देना कि हाँ ये प्लेनेट इसका है, ये प्लेनेट, तो पूरा सारांश निकल आएगा, वो ऑलरेडी तैयार होगा। आप उसको यानी कि एक प्रकार की बुकलेट, कोई भी व्यक्ति कुंडली दिखाने आया, आपने जो भी चार्ज रखे अपने 500 1000 जो भी रखे आपने, उसमें वो बुकलेट में 8-10 पेज की, 7 पेज की आपकी जो लेटर हेड होगा उसके ऊपर आपका नाम लिखा होगा और उसके अंदर वो गाइडलाइन लिखी होगी कि कब आपको, जैसे कि मैंने पहले नंबर पे आपको क्या देखना, दूसरे में, ये नहीं कि देखना चालू कर दिया, पहले आपने ग्रहों का सारा बल निकाला, उच्च नीचे देख लिया, अब फलादेश करना स्टार्ट। जितने भी कुंडली में योग है पहले उस पर टिक मार दिया, उसमें लिखा होगा ये इसके साथ है तो ये योग बन गया, आपने देखा कि कुंडली में ये है, आपने टिक कर दिया। अब जब सब योग तैयार हो गए, ग्रहों का बल निकल आया, सारे प्रोसीजर हो गए, तो फलादेश करने का फार्मूला तो मैंने बता दिया, या उसमें भी लिखा होगा, तो ऑटोमेटिक उसी से आपको फलादेश कर देना। यानी कि सारा काम रेडीमेड के फॉर्म में तैयार होगा, उसको बस इम्प्लीमेंट कर देना है।
जी, इससे हम लोगों का भी काम बहुत आसान हो जाएगा गुरु जी।
हाँ, वो उससे सबका काम आसान होगा वो, और एक प्रोसीजर बन जाएगा, और जो प्रोसीजर बन गया उसी पे सबको काम करना है, तो गलती होने के चांस नहीं।
बहुत अच्छा विचार है गुरु जी।
कोई भी मान लीजिए कॉम्प्लिकेटेड केस आ जाता है तो हमारा R&D department रहेगा, वो सपोर्ट करेगा हमेशा। उस R&D department में हमें कुछ लोगों को रखना होगा जो वाकई उसमें एकदम कीड़े की तरह लगे रहें, पढ़ते रहें, नई नई चीज़ें पढ़ते रहें, उनका अपना भी एक्सपीरियंस हो। तो ये चीज़ें वहाँ पर भी इम्प्लीमेंट होंगी।
हम सब का गुरु जी,
जी,
हमारा सबका गुरु जी।
आपकी आवाज़ नहीं आ रही, क्या बोल रहे?
भाई लोगों, किसी का माइक खराब है, अपना माइक म्यूट कर लीजिए प्लीज।
खैर, तो
गुरु जी रत्नों के साथ साथ रुद्राक्ष भी रखिएगा।
हाँ सारा, और रत्न से ज्यादा उपरत्न, उपरत्न
सब चीज।
हाँ जी।
के बहुत बड़े बड़े काम हैं। वो मैं डे पर डे उसका वेबिनार मैं करने वाला हूँ, तो उसमें आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से चीज़ों को देखा जाता है। तो शनि हमने बोला बुध से कनेक्ट कर जाए तो ऑटोमेटिक वो व्यक्ति व्यापार के लिए उसका अच्छा अच्छा समय आ गया, वो व्यापार प्रारंभ कर सकता है। या व्यापार, अब मान लीजिए उसकी व्यापार वाली उम्र नहीं है तो क्या होगा, तो वो बताया अगर वो पढ़ने की उम्र है तो उसके लिए एजुकेशन का बहुत अच्छा समय चालू होगा, बहुत अच्छा समय चालू होगा। तो इसको और अच्छा करने के लिए क्या करें, तो बुध का रुद्राक्ष होता है चार मुखी रुद्राक्ष, चार मुखी रुद्राक्ष बुध का है, चार मुखी रुद्राक्ष पहने। बुध के लिए विष्णु सहस्त्रनाम या नारायण कवच का पाठ जरूर करें, खुद ना करे यूट्यूब पे सुन ले। श्रवण करना भी इंपॉर्टेंट है। हमारे सनातन धर्म में जितना वाचन को संज्ञा दी गई है, जितना इंपॉर्टेंस दी गई है उतना श्रवण को भी दी गई, सुनने को भी दी गई है।
नो डाउट के अंदर भी तो आता है।
आप समय अभाव के कारण अगर कोई चीज खुद नहीं कर पा रहे हैं तो आप उसका श्रवण कर लें, सुन लें। वैसे जैसे मान लीजिए किसी धर्म स्थान पे कोई पूजा चलती है तो जो आदरणीय पंडित जी होते हैं वही पूजा करते, बाकी लोग सुनते हैं। तो क्या फल केवल पंडित जी को ही मिलता है, सबको नहीं मिलता क्या?
सबको मिलता है
सबको मिलता है। तो श्रवण भी कीर्तन की कैटेगरी में आता है।
गुरुजी। सुनने से पूरी बॉडी जागृत हो जाती है।
समय भाव के कारण, हाँ जी, समय भाव के कारण आपके चारों तरफ, मतलब समय भाव के कारण अगर आप खुद नहीं कर पा रहे हैं तो आप संगीत के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से या किसी भी माध्यम से आप उन चीजों को लगा सकते हैं। आपके चारों तरफ इस प्रकार की रेस स्टार्ट हो जाएगी, इस प्रकार
नवधा भक्ति
और गुरु जी अपने
तरंगे
गुरु जी,
अब तो गुरु जी यूट्यूब वगैरह पर लगा के छोड़ दें
इस प्रकार से आ जाएंगी कि वो एटमॉस्फेयर पॉजिटिव हो जाएगा।
ये अपने।
नवधा भक्ति में भी ये आता है गुरु जी श्रवण।
अच्छा, नवधा भक्ति उसी के अंदर, मतलब 9 प्रकार की भक्ति है शायद ना, नवधा भक्ति।
नवधा भक्ति में भी एक प्रकार की भक्ति है श्रवण, सुनना।
अच्छा, हाँ, वो भी एक प्रकार की, तो वो भी जो है इम्पोर्टेंट है,
हाँ, नव भक्ति में।
जी गुरु जी बिल्कुल इम्पोर्टेंट।
उसमें भी आप कार्य कर सकते हैं।
और गुरु जी अगर व्यक्ति कहीं जा रहा है तो अपने फोन वगैरह भी सुन सकता है गुरु जी, चलते चलते काम में।
बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं चल सकता, एकदम कर सकता है। अब आइए, तो ये नारायण कवच, विष्णु सहस्त्रनाम, ये सब करता रहना चाहिए। चार मुखी रुद्राक्ष इंपॉर्टेंट होगा। अब आइए सबसे इंपॉर्टेंट, मैं जिसकी बार बार बात करता हूं, कौन हो गए? बृहस्पति, गुरु। गुरु क्या है? शनि का बृहस्पति के साथ गोचर के, शनि अगर बृहस्पति के साथ कनेक्ट हो जाए तो उससे अच्छा पीरियड तो कुछ भी नहीं है, मतलब एकदम स्मूथ। क्यों? क्योंकि जुपिटर ग्रोथ के कारक है, उन्नति के, एक्सपेंशन, फैलाव के कारक है, आपके भाग्य के कारक हैं, धन कारक भी आप कहते हैं, महत्वाकांक्षा के कारक हैं, कल्याणकारी कार्य करने वाला का कारक है, यानी आपके साथ अच्छा होने वाला जो कार्य है, संस्कार के उच्च उत्तरदायी पद जिसमें आप बहुत अथॉरिटेटिव पर्सन बन जाएंगे, अथॉरिटी आपको मिलेगी, उच्च उत्तरदायी पद। या अगर कोई भी व्यक्ति जुडिशियल डिपार्टमेंट में, न्याय में है, तो वो मुख्य न्यायाधीश बन सकता है जब गोचर का शनि बृहस्पति पे गोचर करे।
न्यायाधीश का भी मुख्य न्यायाधीश होगा। देखते नहीं कि मुख्य न्यायाधीश अब ये बन गए, अब ये बन गए। देखिए वहां शनि बृहस्पति के ऊपर जो उनके ट्रांजिट कर रहे होंगे उनकी कुंडली में, तो ऐसा होगा। न्याय का क्या, न्यायालय, न्यायालय, न्याय के कारक तो शनि है। न्यायालय, धार्मिक गुरु, प्रोफेसर, डायरेक्टर, जितने भी शिक्षाविद हैं, एजुकेशन से रिलेटेड काम करने वाले, संतान उत्पत्ति के कारक भी बृहस्पति हैं। अनुशासन, वैसे यहाँ पे शनि का भी आता है बट बृहस्पति को भी लिया जाता है। लेखन योग्यता, धन संपत्ति, आय, परामर्श देना, भाग्य वृद्धि, इन सब के कारक कौन है? बृहस्पति। तो जिनकी कुंडली में गोचर के शनि बृहस्पति को टच करेंगे तो जो लोग होंगे उनके लिए बहुत अच्छा समय आ जाएगा, और जो इनसे रिलेटेड नहीं होंगे उनके लिए भी अच्छा समय आ जाएगा, उनके लिए भी अच्छा समय आ जाएगा। तो इसलिए यहां पर गोचर का शनि जब बृहस्पति के ऊपर गोचर करता है तो इसको भी बहुत अच्छा बताया गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट शुक्र, शुक्र
इसमें दृष्टि लेंगे, दृष्टि को लेंगे।
अभी अभी बताते हैं वो सारी बातें। उसके बाद शुक्र आ जाइए, तो शुक्र ही तो लक्ष्मी है। आपके व्यापार में कब धन प्राप्ति होने वाली है? जब गोचर के शनि आपकी जन्म कुंडली के शुक्र पर गोचर करेंगे, समझिए धन की प्राप्ति आपको होने वाली है, आपको धन की प्राप्ति होने वाली है। सबसे अच्छा ट्रांजिट इसी को माना जाता है धन के लिए। आपके व्यापार में कब पैसा आपका बढ़ने वाला है, आपकी सैलरी कब बढ़ने वाली है, आप कोई भी व्यापार कर रहे हैं तो कब लक्ष्मी आपको मिलने वाली है, जब शनि शुक्र पर गोचर करे।
तब ये चीज होगी। इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट है। तो यानी आपने देखा कि केवल खराब दो ही तीन चीज थी, एक शनि का मंगल के साथ, एक शनि का केतु के साथ जो गोचर होगा वही केवल खराब होता है। बाकी राहु के साथ भी अच्छा होता है, गुरु बुध शुक्र इनके साथ तो अच्छा होता ही है, सूर्य के साथ भी अच्छा होता है। और शनि जब चंद्रमा पे गोचर करते हैं तो बदलाव आता है, प्लेस चेंज होता है। यानी दो गोचर को हम लोग बहुत अच्छा नहीं मानते, एक मंगल और एक केतु, बाकी सब अच्छे माने जाते हैं।
केतु और
लेकिन हम लोगों ने तो मंगल और केतु को भी अच्छा कर दिया, उसके लिए उपाय बता दिए।
हाँ गुरु जी, मेडिटेशन करा जाए उनके लिए, केतु के लिए
हाँ, अब क्या सबके लिए नहीं खराब जाएगा, लेकिन जो उससे रिलेटेड काम नहीं कर रहे उनके लिए खराब जाएगा।
पूजा पाठ।
लेकिन उसका भी उपाय मैंने बताया, तो उस उपाय को सुन करके समझ करके करें तो जरूर से जरूर लाभ होगा, और वो गोचर जो आपका खराब जा रहा था वो बहुत अच्छा जाएगा, खराब जाएगा ही। अब बात आती कि देखना कैसे है। तो देखिए, देखने के लिए क्या होगा कि शनि अभी किस राशि में गोचर करना स्टार्ट कर रहे हैं? कुंभ। अगर आपकी कुंडली में कुंभ राशि में शनि है, सॉरी कुंभ राशि में कोई भी ग्रह है, तो सबसे पहले उसको पकड़ना होगा। अगर कोई भी ग्रह नहीं है तो शनि की दृष्टि से देखिए कैसे कनेक्ट हो रहा है।
जी।
तीसरी दृष्टि जिस जहां पर पड़ रही वहां पे कौन कौन से ग्रह हैं, सातवीं दृष्टि जहां पर पड़ रही वहां पे कौन कौन से ग्रह हैं, या 10वीं दृष्टि जहां पड़ रही है आपकी कुंडली में वहां पे कौन से ग्रह हैं। दृष्टि तब देखी जाएगी जब कुंभ राशि में कोई भी ग्रह ना हो। कुंभ ही क्यों ले रहे हैं? क्योंकि शनि का गोचर कुंभ राशि से ही हो रहा है, शनि का गोचर कुंभ राशि से ही हो रहा है।
गुरुजी मेरी गोचर की दृष्टि शनि के ऊपर ही पड़ रही।
तो बस आप बस एकदम इंपॉर्टेंट है, आप क्या है?
गुरु जी दृष्टि भी ना हो तो, गुरु जी दृष्टि भी ना हो तो।
तो फिर मजे करिए, फिर क्या बताया जाए। तो फिर भाव देखिए, अगर कोई ग्रह भी नहीं आ रहा है, दृष्टि भी नहीं आ रही, तो भाव देखिए किस भाव से गोचर हो रहा है, उस भाव की चीजें फिर इंपॉर्टेंट हो जाएंगी।
और कौन से भाव?
जी
जहां पर गोचर कर रहे हैं शनि, वो भाव,
जी, जैसे हमारा भाग्य भाव है, नवा भाव।
भाग्य भाव नवा भाव होगा।
गुरु जी हमारा।
रुक जाइए भाई जी लोग,
और वहां से अगर कोई ग्रह भाग्य भाव में नहीं है तो आप तीसरी, सातवीं, 10वीं दृष्टि लगा के देखिए। अगर वहां भी नहीं है तो 9th house भाग्य भाव है, तो भाग्य का समय इस वक्त आपके लिए कुछ ना कुछ करवाएगा,
दृष्टि भी नहीं है जी।
भाग्य आपसे कुछ ना कुछ करवाएगा। भाग्य, अब 9th house जितनी भी चीजों का, उन चीजों को ले लीजिए, ठीक है।
गुरु जी
अब बात आती है कि मान लीजिए, चलिए कुंभ राशि ले लेते हैं। ऐसा भी होगा कि बहुत सारे लोगों की कुंडली में एक ही राशि में कई सारे ग्रह होंगे, तो क्या सब एक्टिवेट हो जाएंगे? नहीं। जैसे मान लिया कुंभ राशि में शनि गोचर करना प्रारंभ कर रहे हैं, कल से स्टार्ट किया, और कुंभ राशि में दो ग्रह बैठे हैं, बुध बैठे हैं और शुक्र बैठे हैं। तो कब बुध का फल मिलेगा, कब शुक्र का फल मिलेगा, आप देखेंगे। मान लीजिए बुध जो है 10 डिग्री के बैठे हैं और शुक्र मान लीजिए 15 डिग्री के बैठे हैं, चलो 18 डिग्री कर दिया, शुक्र 18 डिग्री के बैठे हैं, डिग्री देखनी पड़ेगी। तो आप देखो, आप आगे जा रहे हैं आगे, और गाड़ी पीछे से आ रही, आपको टक्कर कब लगेगी?
बाद में
बाद में लगेगी कि जब टक्कर मारने वाली गाड़ी आपके पीछे रहेगी कि आगे रहेगी?
पीछे रहेगी गुरु जी।
पीछे रहेगी। यानी कहने का मतलब कि अगर शुक्र और बुध आपके कुंभ राशि में, एक एग्जाम्पल लिया मैंने, कोई भी ग्रह हो सकते हैं, और शुक्र 10 डिग्री के हैं, तो जब शनि 0 से 10 डिग्री के रहेंगे तब वो शुक्र को इंपैक्ट करेंगे, और 10 के बाद वो बुध की तरफ जाएंगे तो बुध वाला फल देने लगेंगे। नहीं समझ में आई बात?
गुरु जी आगे समझ, आप ये कहना चाह रहे हो कि
जी गुरु जी आ गया समझ में।
हाँ
अगर जैसे शनि जो है 0 से 30 डिग्री तक गोचर करेंगे उसमें, तो पहले जो सबसे नजदीक ग्रह होगा पहले उसको पकड़ेंगे, फिर उससे अगले को पकड़ेंगे।
हाँ, पीछे पीछे रहना चाहिए, शनि को पीछे रहना चाहिए। अब मान लीजिए शुक्र 10 डिग्री के हैं, तो जब शनि 11 डिग्री के हो जाएंगे तो शुक्र का काम खत्म हो चुका है,
हाँ जी। हाँ जी।
हाँ, फिर बुध का काम स्टार्ट हो गया। पूरे 2.5 साल वो काम नहीं होगा। जी क्या
पहले जिस ग्रह की उसको
क्या बोल रहे हैं? सुनाई नहीं दे रहा।
मैं ये कह रहा हूँ गुरु जी,
हाँ
तो
नहीं, आवाज नहीं आ रही।
सबसे पहले शनि उस ग्रह को पकड़ेंगे जिसकी डिग्री सबसे कम है,
जिसकी सबसे कम है, एकदम सही बात है,
फिर उसके बाद जो जिसकी उससे ज्यादा है, फिर उससे ज्यादा है, ऐसे पकड़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। देखिए अब एक कुंडली मैं आपको देखता हूँ, राहु और केतु वक्री होते हैं ना, उल्टे चलते हैं।
गुरु जी,
राहु केतु तो वक्री ग्रह उल्टे चल रहे हैं। अब आप देखिए ये कुंडली मैंने कल भी आपको दिखाई थी, यहां पर क्या हुआ कि अभी मकर राशि में शनि का गोचर हुआ था पिछले 2.5 साल, और देखिए केतु कितने डिग्री के हैं, देखिए जरा केतु 26 डिग्री के हैं। और आपको पता है केतु 30, 29, 28, 27, 26 ऐसे चलते हैं ना, उल्टा चलते हैं ना केतु।
जी गुरु जी।
जी गुरु जी।
तो जब शनि 26 डिग्री को पार करके, क्योंकि अब ये केतु, अब केतु यहाँ, शनि यहाँ 30 से 26 पे इफेक्ट नहीं डालेंगे, क्योंकि केतु तो उल्टा है, यहाँ उल्टा फर्क पड़ेगा, क्या 26 से 0 का फर्क पड़ेगा। तो जब गोचर के शनि 26 डिग्री के बाद से 0 डिग्री पर आए, तब तक ये शनि का केतु का इंपैक्ट पड़ा इसके ऊपर, और इसने नौकरी छोड़ दी
आखिरी कुछ समय।
जी आखिरी के समय। बात समझ में आ गई नहीं आ गई? क्योंकि यहाँ पे शनि तो उल्टा चल रहे थे ना, तो लास्ट के समय यहाँ पे इंपैक्ट डाला और कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस बने कि इनको अपनी जॉब चेंज करनी पड़ी, भ्रम में भी आ गई, केतु बताया भ्रम का भी कारक है। तो ये चीजें यहाँ पर आपको देखनी पड़ेंगी इस प्रकार से।
गुरु जी
हाँ
जो आपने प्लस माइनस वाला 5 वाला बताया था वो भी सूत्र लगता है।
बिल्कुल लग जाएगा, लेकिन यहाँ पे पीछे लगेगा, मतलब प्लस नहीं लगेगा, माइनस लगेगा, माइनस लगेगा, प्लस नहीं लगेगा।
जी जी, माइनस में लगेगा। जी गुरु जी,
क्योंकि आप ये समझिए कि पीछे से आने वाली गाड़ी ही आगे वाली गाड़ी को इंपैक्ट करती है, टक्कर मारती है, आगे
पर
शनि को पीछे रहने
निकल गई थोड़ी ना कुछ होगा।
गुरुजी ऐसा भी हो सकता है गुरुजी की दो ग्रह की सेम लगभग लगभग सेम डिग्री हो, जैसे
जी जी
तो दोनों घटनाएं एक साथ आपको देखने को मिलेंगी।
जैसे बुध भी सेम।
बहुत सारे लोग होते हैं ना, कहते यार समस्या भी, लेकिन वहां से फायदा भी आ रहा, तो दोनों घटनाएं
हाँ जी हो।
जी गुरु जी, बिल्कुल
आपको सेम देखने को मिलेंगी सेम समय में, ठीक है।
अगर गुरु दोनों अच्छे ग्रह थे, हमारे बुध भी है शुक्र भी है, ऐसा अच्छे
अच्छा गुरु जी,
तो दोनों ही आपको अच्छा ही फल मिलेगा, दोनों जगह फल अच्छा मिलेगा।
हैं।
मान लीजिए किसी का मंगल भी है और शुक्र भी है, तो शुक्र के कारण उसको प्राप्ति, लक्ष्मी की प्राप्ति भी तो हो रही है, और पता चला मंगल कारण वो ऑफिस में लड़ाई भी कर रहा है,
जी
यार पैसा तो यार आ रहा था, लेकिन लड़ाई के मारा हमने छोड़ दिया, हो गया काम खत्म।
जी।
शनि मंगल का भी इफेक्ट दे दिया, शुक्र का भी दे दिया।
जी।
अच्छा गुरु जी, गुरु के साथ शनि का जैसे गोचर हो रहा है और वो पढ़ने वाला बच्चा है, तो उसके लिए क्या विकल्प होना चाहिए?
जी हाँ, ज्ञान वो ले, जितना ज्यादा से ज्यादा ज्ञान ले, ज्ञान अर्जित करे, जितनी ज्यादा से ज्यादा अलग अलग विद्याओं को पढ़े, विधाओं को पढ़े,
अच्छा, ज्ञान अर्जित करें, ज्ञान अर्जित करें। हाँ गुरु जी, यहाँ पे मल्टी स्किल हो सकता है बच्चा।
वो भी अष्टम भाव में है, ये अष्टम भाव में गोचर हो रहा है।
मल्टी स्किल हो सकता है। हा? कहीं भी वो तो कोई ना कोई भाव होगा, यहाँ भाव नहीं लेना, यहाँ पे तो आपको ग्रह को लेना है, यहाँ आपको न लग्न लेनी है, न भाव लेना है, न नीच देखना है, न उच्च देखना है, कुछ नहीं देखना है।
जी।
इससे आसान और इससे सटीक फल गोचर का नहीं हो सकता, क्योंकि हमने बहुत सारे मेथड लगा के देख चुके हैं।